हे फ्रेंड्स, तो काफी क्विक रिव्यू में बात करते हैं प्रोजेक्ट के के रिलीज हुए फर्स्ट लुक Glimpse की या फिर टीजर ट्रेलर जो भी इसका नाम है वो, जिसके अब अगर टाइटल की बात की जाए तो इस फिल्म का ऑफिशियल टाइटल Kalki 2898 AD रखा गया है। जी हाँ, नंबर का कैलकुलेशन लगा लीजिएगा। बाकी टाइटल से हमें जो Kalki अवतार है उसका भी पता चल जाता है। और हाँ, काल चक्र नाम नहीं है, लेकिन रूमर के तौर पर जो डिटेल्स रिवील की जा रही थी अब इसके Kalki नाम से वो पूरी तरीके से क्लियर हो जाती है कि विष्णु भगवान के अवतार का कॉन्सेप्ट इस फिल्म में डाला गया है, वो भी पोस्ट एपोकलिप्स फ्यूचर में, यानी कि जो राज करने वाला एम्पायर है वो बच्चों को लेकर के किसी तरीके की ट्रेनिंग देता है, यानी कि उनका ब्रेन वॉश करता है ताकि वो लोग किसी के अगेंस्ट हो जाए या फिर कहूँ बच्चे कुछ ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट, जिनमें हाँ Prabhas और दीपिका पादुकोण का कैरेक्टर भी आएगा, जिसके बाद फिर क्या उसका हृदय परिवर्तन होगा और वो पूरे एम्पायर के अगेंस्ट खड़ा हो जाएगा। लेकिन हाँ, अमिताभ बच्चन के कैरेक्टर के इंटरेक्ट करने के बाद, जिनका Glimpse इस फिल्म में देख करके ये बात पता चल जाती है कि वो कई सौ सालों से सो रहे थे, कैसे वो मत पूछना हो तो फिल्म देखकर ही पता चलेगा, लेकिन फिर भी उनका कैरेक्टर इस फिल्म में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, जो कि अगेन मैं आपको बता चुका हूँ कि Prabhas का हृदय परिवर्तन समझ जाओ। बाकी बात रही कमला हासन के कैरेक्टर की, तो उनकी छोटी मोटी Glimpse की जो उम्मीदें मैं लगाकर बैठा था अनफॉर्चुनेट वो पूरी तो नहीं हुई, लेकिन इस टीजर के एक छोटे से क्विक शॉट में हम उनके बैक को देख सकते हैं जो शायद से वही हो जिन्हें हम स्वास्था चैटर्जी के साथ देख सकते हैं। और पूरे Glimpse को देख करके यही लगता है कि स्वास्था चैटर्जी इस फिल्म के विलन हो गए या फिर कमला हासन के कैरेक्टर का वो कहते हैं ना कि side arm, right hand, left hand, वही कुछ, जिस पर अभी के लिए तो अगेन मैं कहूंगा खुलकर कुछ भी कहा नहीं जा सकता, लेकिन टीजर को देख करके, I mean Glimpse को देख करके फिल्म की कहानी का ऑलमोस्ट पता चल जाता है, जिसमें बस अब देखना इंटरेस्टिंग यही रहेगा कि उन लोगों ने इस पूरे वर्ल्ड को जो इस Glimpse के नाम से रिलीज कर कर हमें दिखाया है वो कितना पैशनेट बनाया गया है, क्योंकि कहीं कहीं पर या फिर कहूँ कई सारी ऐसी जगह है जो कि हाँ उनके फैंस से लेकर के उन मास ऑडियंस को बिल्कुल भी नहीं देखेगी जो इस फिल्म को इस टीजर से ही काफी बड़े स्केल का समझ रही है। लेकिन अगर कंपेरिजन की बात आए तो आर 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 और बाहुबली जैसी फिल्म से इसे बिल्कुल भी कंपेयर नहीं किया जा सकता, क्योंकि उन फिल्मों में अगर बात की जाए सीजीआई की तो वो दिखते तो है लेकिन जल्दी पकड़ में नहीं आते, लेकिन यहाँ पर इसके Glimpse में ही हम कुछ शॉट्स में सीजीआई कैरेक्टर को काफी आसानी से पकड़ लेते हैं, यहाँ तक कि उस बड़े से सीजी हैंड को भी जिसके आसमान से गिरने का फोर्स बहुत ही ज्यादा है और स्मोक तो भाई छोड़ ही दो। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो सैन डिएगो में इस फिल्म ने खुद की इज्जत बचाई है, या फिर कहूँ हम इंडियंस की, जिसमें अभी के लिए तो सब कुछ बल्ले बल्ले है सिवाय Prabhas के लुक को छोड़ करके जो कुछ मामलों में ठीक लग रहे हैं, लेकिन कई सारे पोर्शंस में जो मैंने बात कही थी कि सेट पर बस ऐसे ही उठकर आ गए, जहां पर उनका मेकअप कर कर उन्हें कैरेक्टर का लुक दिया गया, जिस लुक में उनके बाल बहुत ही ज्यादा फेक लग रहे हैं। बाकी सूट की बात की जाए तो अब उसमें कंपैरिजन बहुत सारी फिल्मों का निकल कर आ जाएगा, या फिर कहूँ कुछ गेम्स का भी, जिन्हें मैं बिल्कुल भी कंपेयर कर कर इस फिल्म की अभी के लिए तो बिल्कुल भी इंसल्ट नहीं करना चाहता, क्योंकि मेकर्स या फिर कहूँ नकल में जो अकल का काम है यहाँ पर उस फिल्म में मुझे कई सारे पोर्शंस में नजर आता है तो कहीं कहीं पर बिल्कुल भी नहीं, जिनमें अगर खास करके क्लोजअप शॉट्स की बात की जाए तो चीजें बहुत ही बुरी तरीके से मार खाती है। लेकिन फिर भी कहूंगा उम्मीद पर दुनिया कायम है और ये पूरी की पूरी फिल्म भी जिसके Glimpse को देखकर मेरी उम्मीदें इस फिल्म से काफी ज्यादा लग गई है। बाकी हाँ, आपकी भी लगी होगी, जो कि आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए दीपिका पादुकोण के कैरेक्टर की, तो बस स्क्रीन पर छोटी मोटी झलक ही दिखाई गई लेजेंडरी एक्टर पशुपति के साथ। बाकी हु नोज़ के फिल्म में और कौन कौन से एक्टर्स छुपा कर रखे गए हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा सबसे बड़ा नाम इस फिल्म के सिर्फ और सिर्फ Prabhas ही है, जिसकी अब अगर कुछ और डिटेल्स निकल कर आती है या फिर अगर मुझे नजर आ गई तो उस पर भी बात करेंगे, लेकिन अगली वीडियो में। अभी के लिए इस वीडियो में छोटे मोटे रिव्यू के अकॉर्डिंग रहने देते हैं, जिस पर मैंने आपको कहा ही है कि आपकी राय मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk show channel like share और Subscribe भूलना मत, मिलूंगा जल्द ही दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.